So hey guys, welcome back to my YouTube channel. कैसे हो आप सब? उम्मीद करते हैं आप सब बहुत बहुत ज़्यादा अच्छे होंगे। सो आज मैं आप सबके साथ शेयर करने वाली हूँ ये वाला मेकअप लुक जो कि होने वाला है दिवाली स्पेशल। सो आप लोग देख सकते हो ये जो लुक है मैंने सिर्फ और सिर्फ लैक्मे का foundation से ही क्रिएट किया है, जो कि आप लोगों को सौ या वन फोर्टी रुपीज़ में आप लोगों को मिल जाते हैं किसी भी मार्केट पे या किसी भी आप लोगों को दुकान पे भी मिल जाते हैं, शॉप पे। सो आप लोग देख सकते हो ये जो मेकअप लुक ना बहुत ज़्यादा ग्लोई एंड क्लासी सा ये जो लुक है वाटर प्रूफ भी होने वाला है, वो भी मैं आप लोगों को टेस्ट करके दिखाने वाली हूँ। तो वीडियो में एंड तक जरूर बने रहिएगा। सो उसके लिए मैंने यहाँ पे सबसे पहले अपना ड्रेस को चेंज कर लिया है और ये मैंने सूट पहन लिया है दिवाली के लिए जो मैंने परचेज़ किए हुए थे। सो नेक्स्ट यहाँ पे मैंने ले लिया है मॉइस्चराइज़र जो कि है गुड वाइब्स का मॉइस्चराइज़र। सो आप लोग देख सकते हो ये जो मॉइस्चराइज़र करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है फेस में। अगर आप लोगों के पास कोई अच्छा सा मॉइस्चराइज़र होगा वो भी आप यूज़ कर सकते हो, कोई सा भी मॉइस्चराइज़र या पॉन्ड्स का भी आप लोगों के पास क्रीम होगा वो भी यूज़ कर सकते हो। और नेक्स्ट मैं यहाँ पे ले रही हूँ स्विस ब्यूटी का हाईलाइटिंग प्राइमर, जो कि बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है हमारी फेस को मेकअप से पहले प्राइमर करने की। सो कोई सा भी प्राइमर आप लोग यूज़ कर सकते हो। अगर आप लोगों के पास कोई प्राइमर नहीं होंगे तो आप लोग सो एलोवेरा जेल को भी प्राइमर के हिसाब से यूज़ कर सकते हो। सो आप लोग देख सकते हो यहाँ पे मैं अच्छे से फेस को ग्लोई बना देते हैं ये जो प्राइमर होता है। और नेक्स्ट मैं यहाँ पे ले रही हूँ लैक्मे का foundation जो कि मुझे वन फोर्टी रुपीज़ में मिल गया था। और ये जो और भी बहुत सारी मार्केट में लैक्मे का foundation मिल जाएंगे जो कि सस्ते में मिल जाते हैं, वो आप लोगों को बिल्कुल परचेस नहीं करना है। सो आप लोग देख सकते हो ये जो ब्रांड वाला होता है लैक्मे का foundation, वही आप लोगों को परचेस करना होता है। और नेक्स्ट मैं यहाँ पे ले रही हूँ अपना जो एक मोमबत्ती की मदद से मेरा जो foundation के अच्छे से उबाल ले रही हूँ। सो आप लोग देख सकते हो बहुत ही ज़्यादा अच्छे से उबालने के बाद इसको मैंने ठंडा होने दिया था दस मिनट के लिए, पाँच या दस मिनट के लिए। और नेक्स्ट मैं अपने फेस पे लगा के रख रही हूँ। सो आप लोग देख सकते हो। और लगाने के थोड़े से बाद ही मैंने यहाँ पे एक ब्यूटी ब्लेंडर के मदद से अपने फेस पे जो लगाया हुआ है वो थोड़ा सा ड्राई हो चुके हुए थे, तो इसलिए मैंने थोड़ा सा मेरा जो सेटिंग स्प्रे है हुदा ब्यूटी का, तो उसको लेके मैंने अपने फेस को थोड़ा सा सेटिंग कर लिया थे। और स्प्रे करने के बाद बहुत अच्छे से हमारे जो foundation है वो मतलब ब्लेंड हो गए थे। और नेक्स्ट मैं यहाँ पे कोई सा भी कंसीलर नहीं यूज़ किया है। और यहाँ पे मैं ले रही हूँ एक लैक्मे का जो लूज़ पाउडर है। और आप लोग देख सकते हो ये जो लूज़ पाउडर मैं बहुत ही ज़्यादा अच्छा होता है। और अगर आप लोगों के पास कोई लूज़ पाउडर नहीं होगा तो कोई से भी पाउडर आप लोग यूज़ कर सकते हो, जो कि पाँच या दस रुपये में आप लोगों को कोई से भी पाउडर मिल जाते हैं, पॉन्ड्स का या वाइट टोन का। सो आप लोग जैसे अच्छे से ब्लेंड करने के बाद पाउडर को, एक्सेस पाउडर को निकालने के बाद अपनी जो मेरा जो आईब्रो है उनको थोड़ा सा फिल कर ले रही हूँ। सो आप लोग देख सकते हो। और यहाँ पे अपना जो सो ये जो आईब्रो फिल कर ले रही हूँ मैं, एक स्विस ब्यूटी का मेरे पास आईब्रो पैलेट है उसकी मदद से। और यहाँ पे मैंने दोनों कलर को ले रखा है, ब्राउन या ब्लैक दो कलर को लेके मैं अपने जो आईब्रोज को फिल कर ले रही हूँ। सो आप लोग देखो तो बहुत ही हल्के हाथों से आईब्रोज को फिल करना होता है। अगर आप लोगों के पास कोई आईब्रो पैलेट नहीं होगा तो आप लोग कोई सा भी आईब्रो पेंसिल ले सकते हो, या अगर आप लोगों के पास पेंसिल भी नहीं होंगे तो आप लोग कोई सा भी काजल के मदद से आईब्रोज को फिल करके अपना बहुत ही अच्छा लुक एक बना सकते हो। सो आप लोग देख सकते हो बहुत ही ज़्यादा अच्छे से मेरा जो आईब्रोज है वो फील हो गया है। और नेक्स्ट मैं इसको भी मैंने फिल कर लिया है। और यहाँ पे मैं एक कंसीलर के मदद से अपना जो आईब्रोज को सेट कर ले रही हूँ, ये जो कि है स्विस ब्यूटी का कंसीलर। अगर आप लोगों के पास कोई कंसीलर नहीं होगा तो आप लोग जैसे आप लोगों के पास अगर फेयर लवली होंगे तो फेयर लवली की मदद से भी अपनी फेस आईब्रोज को सेट कर सकते हो। सो आप लोग देखिए इसको मैंने अच्छे से ब्लेंड कर लिया है सेट करने के बाद। और सेट करने के बाद आईब्रोज का जो लुक होता है ना बहुत ही ज़्यादा निखर के आते हैं और बहुत ज़्यादा सुंदर लगते हैं, दूर से ही मतलब बहुत ज़्यादा सुंदर सा लगते हैं। सो आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे मैं अच्छे से ब्लेंड करने के बाद और यहाँ पे मैं ले रही हूँ पर मामाअर्थ का मेरे पास एक काजल है, तो ये जो काजल है ना बहुत ज़्यादा लॉन्ग लास्टिंग या वाटर प्रूफ काजल है। सो आप लोग दोस्तों इसको मैंने काजल को अपने फेस पे लगा लिया है, सॉरी मेरा जो आइज़ पे लगा लिया है मैं। सो आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे मैं काजल का लगा ले रही हूँ थोड़ा सा हैवी करके, ताकि मेरा जो आइज़ है थोड़ा सा मतलब मैं काजल को नीचे ब्लेंड कर सकूँ, तो इसलिए मैंने थोड़ा सा अच्छे से लगाया है काजल को। और आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे काजल को अच्छे से लगाने के बाद एक ब्रूश के मदद से मैंने इसको अच्छे से स्मच कर दिया है, ताकि मेरा जो आइस है थोड़ा सा अच्छा लगे या बड़े बड़े दिखे। वैसे भी मेरा आइस बहुत छोटा सा है। सो आप लोग देख सकते हो यहाँ पे मैं अच्छे से ब्लेंड कर रही कर रही हूँ दोनों आँखों में। और ये जो बैकग्राउंड आज का जो आप लोग देख सकते हो ना, इसको थोड़ा सा इग्नोर कीजिएगा। आज मेरा बहुत ज़्यादा मूड ख़राब हो रहा तो मैं तो मैं उसी बैकग्राउंड पे बैठ के ही वीडियोस बनाने लगी। और मेरा जो रूम का जो लाइट है वो भी ख़राब हो गया है, तो इसलिए लाइटिंग नहीं था रूम पे, तो इसलिए मैं दूसरी वाले रूम पे जाके वीडियोस बनाने लग रही हूँ आप लोगों के लिए। सो आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे मैं एक आइस पे आई शेडो लगा लिया है, या आई मेकअप करने के बाद मैं नेक्स्ट दूसरी आइस पे भी मैं आई मेकअप कर रही हूँ अपना। सो आप लोग देख सकते हो यहाँ पर मैंने एक मेरा जो पिंक कलर का ड्रेस है और ग्रीन कलर का मेरा इयरिंग है, तो दोनों को मिक्स करके मैंने I look बनाया है। और आईलाइनर लगाने के बाद यहाँ पे मैं मस्कारा ले रही हूँ, मेबलिन फिटमी का मस्कारा। सो आप लोग देख सकते हो यहाँ पे मैं कोई सा भी फॉल्स आईलैशेस नहीं यूज़ कर रही हूँ, तो मेरे को लगा कि नहीं यूज़ करूँ तो भी चलेगा। अगर आप लोगों के पास होगा तो आप लोग यूज़ भी कर सकते हो, तो अगर आप लोगों के पास नहीं होगा तो नहीं भी यूज़ करोगे तो भी चलेगा। अगर आप लोगों ने अच्छा सा आईलाइनर लगा लिया तो कोई ज़रूरत नहीं है फॉल्स आईलैशेस की। सो आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे मैं अच्छे से मस्कारा को लगा ले रही हूँ दोनों आइज़ पे। और लगाने के बाद यहाँ पे मैं ले रही हूँ, मेरे पास एक जो पिंक कलर का ब्लास है उसी को लेके मैं अपनी जो ब्लास लगा रही हूँ अपनी फेस पे। सो आप लोग देख सकते हो ये जो प्रोसेस है ना बहुत ही ज़्यादा अच्छा होता है। मूड चाहे कितना ही ख़राब हो तो इस टाइम पे हंसना ज़रूरी होता है, ताकि हमारे जो ब्लास है नहीं तो बहुत ज़्यादा ख़राब लग जाएंगे। तो ब्लास लगाने के टाइम थोड़ा सा मुस्कुराना होता है ताकि हमारे जो चीक है बहुत ज़्यादा सुंदर लगे। और नेक्स्ट मैं यहाँ पे ले रही हूँ एक मेरे पास है एन वाई वे का हाइलाइटर। सो आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे ये, ये मेरे को दो सौ रुपये में मिल गया था। बहुत ही ज़्यादा बेस्ट ये हाइलाइटर है और बहुत ही अच्छे से हमारे फेस की जो हाईलाइटिंग पॉइंट है उसको हाईलाइट कर देते हैं। और यहाँ पे मैं आइज़ की ऊपर का जो मेरा जो हाईलाइटिंग का जो पॉइंट है उसको भी मैं हाईलाइट कर रही हूँ। सो आप लोग देख सकते हो आईब्रोज के ऊपर पर। सो आप लोग देख सकते हो बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है ऐसे अगर आप लोग हाईलाइट हाईलाइटिंग लगाओगे आईब्रोज के कॉर्नर पर। सो आप लोग देख सकते हो यहाँ पे मैं अच्छे से हाईलाइटिंग करने के बाद मेरा जो मेकअप का जो काम है पूरा फिनिश हो गया था। और नेक्स्ट मैं यहाँ पे ले रही हूँ सबसे लास्ट में ये एक मेकअप सेटिंग स्प्रे है जो कि हुदा ब्यूटी का बहुत ही ज़्यादा अच्छा है ये सेटिंग स्प्रे। और सेटिंग करना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है ताकि हमारे जो मेकअप है लॉन्ग लास्टिंग रहे या टिका रहे। तो अगर आप लोगों के पास कोई सा भी सेटिंग स्प्रे होगा तो आप लोग यूज़ कर सकते हो। बहुत ज़्यादा अच्छा अच्छा सेटिंग स्प्रे आप लोगों को मिल जाते हैं। और नेक्स्ट मैं यहाँ पे ले रही हूँ एक लिपस्टिक जो कि रेड कलर में है। और रेड कलर की लिपस्टिक के बाद यहाँ पे मैंने एक पिंक कलर का जो लिपस्टिक है ऊपर ऊपर मैंने लगा लिया है जो कि बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा है मेरी सूट के साथ मैच करते हुए। सो यहाँ पे मैं नेक्स्ट में ले लिया है ज्वेलरी जो मेरे पास इयरिंग है ग्रीन कलर में और इसका पूरा सेट है। So this is my final look guys. So आप लोगों को मैं आप दिखाने वाले हूँ कि ये जो मेकअप है कितना ज़्यादा लॉन्ग लास्टिंग एंड waterproof है। सो आप लोग देख सकते हो यहाँ पे मैं अच्छा से पानी डाल रही हूँ अपने फेस पे। सो आप लोग देख सकते हो यहाँ पे बहुत सारा मैंने पानी ऐसे डाल लिया है अपने फेस पे। और देख सकते हो आप लोग कहीं से भी कहीं नहीं आप लोगों को मेकअप को इधर से उधर जाते हुए भी नहीं दिखेंगे। सो थोड़ा सा भी आप लोगों को कुछ भी निकल निकलते हुए नहीं दिखेंगे। सो आप लोग देख सकते हो। और ये जो लिपस्टिक है ना ये भी बहुत सस्ते वाला लिपस्टिक है और बहुत ही ज़्यादा लॉन्ग लास्टिंग लिपस्टिक है और रेड हॉट कलर में ये जो लिपस्टिक है ना बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। सो आप लोग देख सकते हो इसको मैंने नॉर्मल मार्केट से खरीदे हुए थे। और यहाँ पे हैंकी के मदद से आप लोगों को मैं दिखाने वाली हूँ कि कैसे आप लोगों को ये जो मेकअप है बहुत ही अच्छे से टिकाऊ रहता है अपने फेस पे। और आप लोग अगर ये वाला ट्रिक आप लोग foundation का जो ट्रिक मैंने आप लोगों को दिखाया है ये अगर आप लोग यूज़ करोगे ना अपनी वीडियोस पे तो आपका कोई सा भी जो जितने भी आप लोगों के पास foundation होंगे ना कोई सा भी आप लोगों का मतलब वाटर प्रूफ रहेंगे होंगे कोई सा भी आप लोगों का waterproof foundation वगैरह लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेंगे। सो आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा अच्छे से अपनी फेस को मैंने डैप डैप करते हुए जी जितने भी मेरे फेस पे पानी वगैरह था और सारे के सारे मैंने निकाल लिया है। So this is my final look guys. कैसा लगा आप लोगों को आज का मेरा ये वीडियो? अगर आप लोगों को वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आया होगा तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। सो और पास में जो बेल आइकन है इसको भी जरूर क्लिक कीजिएगा। और so thanks for watching my videos guys, love you all. फिर मिलते हैं अगले वीडियो के साथ।